हेलो एवरीवन, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और दबाइए इस घंटे को एंड नेवर।
Example8, ठीक है। अब Example8 आपकी Ncert की बुक में क्या दे रखा है उसे देख लेते हैं पहले। Ncert की बुक में Example8 दे रखा है, divide three x square minus x cube minus three x plus five by x minus one minus x square and verify the division algorithm. और फिर इसको क्या करना है, वेरीफाई भी करना है। तो यहाँ पर देखो आपको जो, जो दे रखा है उसे देखते हैं। तो आपको यहाँ पी एक्स क्या दे रखा है, पी एक्स क्या होता है, डिविडेंड, मतलब जिसको डिवाइड करना है। Three x square minus x cube minus three x plus five, और जी एक्स डिवीज़र जिससे डिवाइड करोगे वो क्या दे रखा है, x minus one minus x square, यहाँ दे रखा है। अब मैंने कहा पहले तो चीज़ें सीक्वेंस में होनी चाहिए, क्या ये सीक्वेंस में है? तो नहीं है। तो सबसे बड़ी पावर जो होगी वो क्या होगी, माइनस का एक्स क्यूब, उसके बाद प्लस का थ्री एक्स स्क्वायर, माइनस का थ्री एक्स और फिर प्लस का फाइव। और इसको सीक्वेंस में लिखेंगे तो क्या होगा, माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स माइनस का वन, ठीक है। अब डिवाइड करो तो माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स माइनस का वन, इससे डिवाइड करेंगे माइनस का x cube three x square minus का थ्री एक्स प्लस का फाइव। अब देखो यहाँ भी माइनस है, यहाँ भी माइनस है, यहाँ क्या है एक्स का क्यूब और यहाँ क्या है एक्स का स्क्वायर, यानी कि एक्स क्यूब लाने के लिए मुझे किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, एक्स से। अगर मैं एक्स से इसमें मल्टीप्लाई करूं तो मुझे माइनस का एक्स क्यूब मिल जाएगा। देखो कैसे, एक्स इसमें मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या हो जाएगा, माइनस का एक्स क्यूब, एक्स का मल्टीप्लाई इसमें करूंगा तो क्या हो जाएगा, प्लस का एक्स स्क्वायर, और एक्स का मल्टीप्लाई माइनस के वन में करूंगा तो माइनस का एक्स। ये प्लस का साइन, ये माइनस का साइन और ये प्लस का साइन, ये क्या हो गया, कैंसिल आउट। प्लस का थ्री एक्स स्क्वायर, इसमें से माइनस का एक्स स्क्वायर लेस करूंगा तो क्या बचेगा, टू एक्स स्क्वायर, माइनस का थ्री एक्स और प्लस का एक्स, तो क्या बचेगा, माइनस का टू एक्स, और यहाँ पर क्या बचेगा, फाइव। अब देखो यहाँ क्या है, साइन प्लस का, ठीक है, तो आप यहाँ पर साइन तो अब नॉर्मली जो मैंने बताया यहाँ पर साइन प्लस का तो आप प्लस का लगाओगे, लेकिन खुद सोचो अगर यहाँ प्लस का साइन है, इस प्लस के साइन से जब यहाँ मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पर जो आंसर आएगा वो माइनस का आएगा, क्योंकि ये प्लस है और ये माइनस है, जब मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर माइनस का आएगा, ठीक है। तो हमें यहाँ पर लेना पड़ेगा माइनस, और ये टू एक्स स्क्वायर है और ये एक्स स्क्वायर है, तो यहाँ पर क्या लेना पड़ेगा, टू ओनली। तो देखो अब माइनस के टू से माइनस के एक्स स्क्वायर में मल्टीप्लाई करोगे तब प्लस का टू एक्स स्क्वायर आएगा। देखो Two x square, okay, minus का टू एक्स और प्लस का एक्स, इसका मल्टीप्लाई होगा तो माइनस का टू एक्स हो जाएगा, और माइनस का टू और माइनस का वन, तो माइनस माइनस कैंसिल आउट हो गए, प्लस प्लस का टू। तो देखो यहाँ माइनस, यहाँ प्लस, यहाँ माइनस, ये तो कैंसिल आउट, ये माइनस ये प्लस, ये भी कैंसिल आउट, और फाइव और टू, अब देखो फाइव प्लस का और टू किसका है, माइनस का है, ठीक है, तो यहाँ कितना बचा रिमाइंडर, थ्री। ओके, अब इसने कहा वेरीफाई करना है, तो वेरीफाई कैसे करेंगे, वेरीफाई करो। तो वेरीफाई करने के लिए मैंने आपको बताया, क्या बताया, P x is equal to G x multiply Q x plus R x, यही बताया। अब पी एक्स आपका क्या दे रखा है, माइनस का एक्स क्यूब प्लस का थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स प्लस फाइव, भाई ये दे रखा है, लिख लो। तो माइनस का एक्स क्यूब प्लस का थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स प्लस फाइव, ये दे रखा है, is equal to G x क्या दे रखा है, माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स और माइनस का वन, ठीक है, और इसका मल्टीप्लाई किससे होगा, क्यू एक्स, क्यू एक्स क्या दे रखा था, एक्स माइनस टू, और रिमाइंडर क्या दे रखा है, थ्री, ठीक है। अब देखो, अब ये लेफ्ट हैंड साइड तो है ही है, लेफ्ट हैंड साइड को राइट हैंड साइड के इक्वल करना है, तो माइनस के एक्स से पहले इसमें मल्टीप्लाई करो तो क्या हो जाएगा, माइनस का एक्स क्यूब, फिर इसका मल्टीप्लाई माइनस और minus plus two x square, अब इसका करेंगे तो प्लस और प्लस प्लस का एक्स स्क्वायर, प्लस और माइनस माइनस का टू एक्स, फिर इसका करेंगे माइनस का एक्स, फिर इसका करेंगे माइनस माइनस प्लस प्लस का टू और लास्ट में थ्री, ठीक है। अब देखो माइनस का एक्स क्यूब प्लस का टू एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर, माइनस का टू एक्स और माइनस का एक्स माइनस का थ्री एक्स और टू प्लस का और थ्री प्लस का क्या हो गया, फाइव। तो देखोगे यहाँ भी क्या था, यही था three x square minus three x plus five. तो देखो यहाँ भी क्या है, देखो अब आपका देखो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों इक्वल हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है, यही होता है वेरिफिकेशन। ओके, आई थिंक आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। इस तरीके से आपका Example8 जो जाता है वो जाता है कंप्लीट। हम लोग example9, ठीक है, example9 जो है वो आपके लिए क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पहले मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। अब देखते हैं example9 बोलता क्या है, ठीक है, बड़े ध्यान से समझेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखेंगे example9 बोलता है find all the zeros of two x की power four minus three x cube minus three x square plus six x minus two.
ये आपको एक पॉलिनोमियल दे रहा है, इसके जीरोज आपको फाइंड करने हैं। If you know that two of its zero are root two and minus का रूट टू, यानी कि इसके दो जीरो हैं, रूट टू और माइनस का रूट टू, ठीक है। तो क्या क्या चीज़ें आपको दे रखी हैं उन चीज़ों को थोड़ा सा नोट कर लेते हैं। आपको एक पॉलिनोमियल दे रखा है, पी एक्स है टू एक्स की power four minus three x cube minus three x square plus six x minus two, ये आपको दे रखा है और आपको जीरोज बता रखे हैं, टू जीरोज आपको दे रखे हैं। क्या क्या है, रूट टू एंड माइनस का रूट टू, ठीक है। अब आपको बताना है इसके सारे के सारे जीरो फाइंड करने हैं। तो पहले तो ये पता होना चाहिए कि इसके ज़ीरो होंगे कितने। तो देखो, हमेशा ज़ीरो का पता करने के लिए सबसे मेन तरीका होता है कि इसकी डिग्री कितनी है, फोर। डिग्री क्या होता है, हाईएस्ट पावर। हाईएस्ट पावर क्या है, फोर, यानी कि डिग्री हुई फोर। तो डिग्री अगर फोर है तो इसके मैक्सिमम ज़ीरो जो होंगे, मैक्सिमम जीरोज जो होंगे वो कितने होंगे, फोर। कोई भी पॉलिनोमियल की जितनी डिग्री होती है उतने ही उसके मैक्सिमम जीरोज होते हैं। और आपको अब चार जीरोज हैं तो चार जीरो फाइंड करने, दो आपको दे रखे हैं, ठीक है। अब हम आपको क्वेश्चंस बता चुके हैं, जब आपको ज़ीरो दे रखे होते हैं तो इससे आप क्या निकाल सकते हो, फैक्टर। सेम इसका उल्टा कर सकते हो, ठीक है। ये चीज़ें आपने नाइन्थ क्लास में भी करी होंगी और टेंथ क्लास में भी आपने जो है स्टार्टिंग की जो एक्सरसाइज थी 2.1, 2.2, नहीं आपने यहाँ नहीं किया होगा, नाइन्थ क्लास में ही किया होगा, ठीक है। फिर भी मैं बता देता हूँ यहाँ पर जीरोज़ क्या होते हैं कि अगर रूट टू एक्स की जगह पर रूट टू रख देता हूँ तो ये पॉलिनोमियल्स की वैल्यू क्या हो जाती है, ज़ीरो हो जाएगी। इसी तरीके से माइनस का रूट टू अगर वैल्यू रखूँगा एक्स की तो भी इस पॉलिनोमियल की वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। और अगर इनकी वैल्यू ज़ीरो हो जाती है तो ये क्या है, इसके ज़ीरोज़ हैं। और इन ज़ीरोज़ से क्या निकालते हैं, फैक्टर, ठीक है। तो फैक्टर के लिए आपको उल्टा करना पड़ता है। क्या करना पड़ता है, यानी कि अगर x is equal to root two है तो x is minus root two is equal to zero हो जाता है। इसी तरीके से x is equal to minus का रूट टू है तो x ये यहाँ पर आएगा तो x plus root two is equal to क्या हो जाता है, ज़ीरो हो जाता है। ओके, ये चीज़ें आपने नाइन्थ क्लास में की होंगी, रिकॉल करें। अगर नहीं, अगर आपको आता है तो मेरी प्लेलिस्ट में जाकर नाइन्थ क्लास का chapter 2 polynomials ही है, उसको आप रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इन चीज़ों को देखोगे तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, ये दोनों जो हैं इसके क्या होंगे, फैक्टर। हमने नाइन्थ क्लास में फैक्टर थ्योरम पढ़ा है। फैक्टर थ्योरम क्या होता है कि अगर फैक्टर से किसी भी पॉलिनोमियल्स को डिवाइड करते हैं तो वहाँ पर रिमाइंडर क्या बचता है, ज़ीरो बचता है, ठीक है। तो ये दोनों क्या है, फैक्टर। अगर आप इससे डिवाइड करो या इससे डिवाइड करो, जो रिमाइंडर बचेगा वो क्या बचेगा, ज़ीरो। तो हम कैसे करेंगे इसको, पहले लिखेंगे कि x minus root two and x plus root two both are the zeros, sorry, both are the factor of, both are the factor of px। आगे समझ में, both are the factor of px। अब अगर आप देखोगे, अगर ये दोनों फैक्टर अब px हैं, अब देखो x माइनस रूट टू और x प्लस रूट टू, इसका मतलब क्या होगा, a माइनस बी और a प्लस बी। अब इन दोनों का अगर मैं मल्टीप्लाई करूँगा, x माइनस रूट टू और x प्लस रूट टू, यहाँ पर कौन सी आइडेंटिटी लग जाएगी, a माइनस बी और a plus b is equal to क्या होता है, a square minus b square. A यहाँ पर क्या है, x, a किसकी वैल्यू क्या है, x, और b की वैल्यू क्या है, रूट टू, a का स्क्वायर यानी कि x का स्क्वायर माइनस b यानी कि रूट टू का स्क्वायर, यानी कि क्या होगा, x square minus two, square से रूट कैंसिल आउट हो जाएगा तो क्या बचेगा, टू, तो एक्स स्क्वायर माइनस टू। तो क्या मैं इसे ये भी बोल सकता हूँ कि x square minus two is also the factor of P x. आप कहोगे सर ये आपने क्यों ऐ-, ऐसे कैसे बोल दिया, तो देखो एक एग्जाम्पल देता हूँ यहाँ पर। सपोज करो आपके पास एक नंबर है थर्टी सिक्स, इसके दो फैक्टर आपको पता ही हैं, फैक्टर काफ़ी हैं लेकिन आपको दो फैक्टर पता है, टू और थ्री। फैक्टर क्या होते हैं, जिससे आप इसको अगर डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर जीरो बचना चाहिए। टू से एटीन बार अगर मल्टीप्लाई करोगे तो थर्टी सिक्स आ जाएगा, और थ्री से करोगे ट्वेल्व बार तो यहाँ पर क्या हो जाएगा थर्टी सिक्स, यानी कि टू से भी थर्टी सिक्स पूरी तरीके से डिवाइड हो जाएगा और थ्री से भी, ठीक है। तो क्या अगर मैं इन दोनों फैक्टर का आपस में मल्टीप्लाई कर दूँ, टू मल्टीप्लाई थ्री सिक्स, तो सिक्स भी, सिक्स से भी अगर मैं थर्टी सिक्स को डिवाइड करूँगा तो भी पूरी तरीके से डिवाइड हो जाएगा, सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स, ठीक है ना। तो जब किसी भी नंबर के दो फैक्टर दे रखे हों तो उनका जो मल्टीप्लिकेशन, उन दोनों फैक्टर का जब मल्टीप्लाई करोगे, मल्टीप्लाई करने के बाद जो आंसर आता है उससे अगर आप उस नंबर को डिवाइड करोगे तब भी रिमाइंडर क्या बचेगा, जीरो बचेगा। मैंने वही चीज़ किया, यहाँ दो फैक्टर थे एक्स माइनस रूट टू और एक्स प्लस रूट टू, इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई कर दिया, क्या हो गया एक्स स्क्वायर माइनस टू। और इसका जब ये क्या हो गया, अब ये भी क्या बन गया, हमारे इस पी एक्स वाले polynomials का क्या बन गया, फैक्टर बन गया, ठीक है। अब इसके बाद और आगे क्या करेंगे, तो देखो एक्स स्क्वायर माइनस टू, इससे हम डिवाइड करेंगे इस पॉलिनोमियल को, टू एक्स की power four minus three x cube minus three x square plus six x minus two. अब इसको डिवाइड करो, तो डिवाइड करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर क्या लिख रहा है, टू एक्स की पावर फोर और यहाँ पर क्या है एक्स स्क्वायर, तो टू एक्स स्क्वायर अगर इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर देखो टू एक्स की पावर फोर आ जाएगा। कैसे, टू एक्स स्क्वायर से इसमें मल्टीप्लाई करोगे तो क्या होगा, टू एक्स की पावर फोर, और इससे इसमें मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर। देखो टू टू जा फोर, minus four x square. तो जो वैल्यू जिसके नीचे आई, जो वैल्यू जिसके नीचे रख, आए, जो आएगी उसी के नीचे रखनी है। जैसे यहाँ स्क्वायर की वैल्यू तो स्क्वायर के नीचे, एक्स की पावर फोर है तो एक्स की पावर फोर के नीचे, क्यूब आता है तो क्यूब। अब देखो यहाँ पर क्या हो गया, ये माइनस और ये क्या हो गया प्लस, ये कैंसिल आउट हो गया। अब बचा क्या, माइनस का थ्री एक्स क्यूब, ये माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर और ये प्लस का फोर एक्स, तो क्या बचेगा यहाँ पर, प्लस का एक्स स्क्वायर प्लस का सिक्स एक्स और माइनस का टू, ठीक है। अब यहाँ पर किसका साइन है, माइनस का, माइनस रख दो। यहाँ क्या है थ्री एक्स क्यूब और यहाँ क्या है एक्स स्क्वायर, ठीक है, यानी कि यहाँ पर हमें थ्री एक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो माइनस के थ्री एक्स इसमें मल्टीप्लाई करो तो माइनस का थ्री एक्स क्यूब और माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, प्लस का सिक्स एक्स। देखो स्क्वायर की वैल्यू नहीं आ रही है, एक्स की वैल्यू आ रही है। अब इसको देखो प्लस और ये माइनस, ये भी कैंसिल आउट, ये भी कैंसिल आउट, क्या बचा एक्स स्क्वायर माइनस टू। अब इसके आगे प्लस का साइन लगा दो, एक्स स्क्वायर माइनस टू यहाँ भी दे रखा है और एक्स स्क्वायर टू यहाँ भी है, तो क्या है प्लस के वन से मल्टीप्लाई करो, एक्स स्क्वायर माइनस टू, यहाँ पर माइनस यहाँ प्लस, ये दोनों कैंसिल आउट होकर रिमाइंडर क्या बच गया जीरो, ठीक है। अब हमारा रिमाइंडर जो है वो क्या निकल के आया, सॉरी रिमाइंडर तो जीरो आ गया, क्वेश्चन क्या निकल के आया two x square minus three x plus one, यानी कि ये क्या हो गया, ये भी जो है, ये भी हमारे लिए क्या हो गया, ये भी हमारा क्या हो गया एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हो गया। और एक ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है तो इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को आगे भी आप इसका फैक्टराइजेशन कर सकते हो स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म से, ठीक है। कैसे करेंगे उसे देखो। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पर पहले आप इन चीज़ों को ऐसे लिखो, टू एक्स की power four minus three x cube minus three x square plus six x minus two. इसके दो फैक्टर थे, एक्स स्क्वायर माइनस टू, ये क्या था जी एक्स, और दूसरा क्या था क्यू एक्स। क्यू एक्स क्या दे रखा था two x square minus three x plus one. Remainder तो जीरो है क्योंकि अभी हमने डिवीजन एल्गोरिथम पढ़ा था ना, पी एक्स इसके इक्वल होता है g x multiply q x plus remainder के, रिमाइंडर तो जीरो, तो यहाँ पे कुछ नहीं लिखेंगे। अब देखो एक्स स्क्वायर माइनस टू ये किन दो फैक्टरों से बना था, तो हमने ये चीज़ देख ली है, ये किन दो फैक्टरों से बना था, एक्स माइनस रूट टू और एक्स प्लस रूट टू से बना था ये, ये चीज़। और इसको करोगे तो अब इसके लिए क्या है, ए की वैल्यू क्या दे रखी है टू, ठीक है। इसको middle, splitting the middle term ये करना आपको आता होगा, नहीं आता तो बता देता हूँ। स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म कैसे करते हैं कि देखो ये जो होते हैं ये किस फॉर्म में होते हैं, a x square plus b x plus c, ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल इस फॉर्म में होते हैं। ए की वैल्यू यहाँ पर क्या दे रखी है टू, बी की वैल्यू क्या दे रखी है? थ्री, और सी की वैल्यू क्या दे रखी है आपको? वन, ठीक है। अब क्या करना पड़ता है, ए मल्टीप्लाई सी, तो ए मल्टीप्लाई सी का मतलब हुआ टू वन जा टू, और बी की वैल्यू क्या है? थ्री। तो हमें दो ऐसे नंबर चाहिए जिनका मल्टीप्लाई करने पर तो क्या आ जाए, टू आ जाए। ए सी कितना आ रहा है यहाँ पर हमारा टू, और बी कितना है थ्री। तो यानी कि दो नंबर चाहिए जिनका मल्टीप्लाई करने पर आए टू, और प्लस करो या माइनस करो आंसर आना चाहिए थ्री। ये भी आपका बेसिक्स बात है नाइन्थ क्लास की। अगर नहीं आती है तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर नाइन्थ क्लास में एक्सरसाइज टू पॉइंट फोर में चले जाएंगे तो वहाँ पर आपको ये चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। अब आपको क्या करना है, दो नंबर कौन कौन से हो सकते हैं, टू और वन। अब इनका आपस में मल्टीप्लाई करो, देखो टू वन जा टू, और टू और प्लस वन कितना हुआ थ्री। तो देखो टू एक्स स्क्वायर, इसको माइनस थ्री को क्या लिख सकता हूँ, two plus one x plus one, ठीक है। अब यहाँ पर देखो x minus root two x plus root two, ये तो हो गया। इसे देखोगे two x square minus bracket के बाद माइनस का साइन, ब्रैकेट के साइन चेंज हो जाएंगे तो माइनस का टू एक्स प्लस का one x plus one, x minus root two x plus root two, ये तो हो ही गया। अब इन दोनों में से क्या कॉमन आ सकता है, दो दो के पेयर ले लेंगे तो टू एक्स कॉमन आ गया, तो क्या बचा एक्स माइनस वन। इन दोनों में से क्या कॉमन आ सकता है, तो यहाँ पर देखोगे यहाँ माइनस, यहाँ माइनस का साइन आएगा, क्योंकि ब्रैकेट के बाद माइनस का साइन, ब्रैकेट के साइन चेंज होंगे। इन दोनों में से क्या कॉमन आएगा, माइनस का वन, तो अंदर भी बचेगा एक्स माइनस वन, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या फैक्टर हो जाएंगे, इसे देखो x minus root two x plus root two, और ये हो जाएगा एक्स माइनस वन, और ये हो जाएगा टू एक्स माइनस वन, ठीक है। अब देखो ये चीज़ आप कर चुके हो। अब देखो यहाँ पर कौन कौन से एक्स माइनस रूट टू है इज इक्वल टू जीरो, तो x is equal to root two, ये तो हमने किया ही था। X plus root two is equal to zero, x is equal to minus का रूट टू, ये दो तो निकल ही है। इसी तरीके से x minus one is equal to zero, x is equal to क्या हो जाएगा वन, और two x minus one is equal to zero. इन सभी फैक्टर्स को क्या करेंगे, जीरो के इक्वल रखेंगे। Two x is equal to one और x is equal to one upon two. तो इसके फोर जीरोज़ कौन कौन से हो जाएंगे, तो ये हो जाएंगे, आप लास्ट में लिखोगे रूट टू माइनस का रूट टू वन और वन अपॉन टू, ठीक है। All are the zeros of p x. इस तरीके से क्वेश्चन जो होता है वो सॉल्व होता है। काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है पर आपके लिए नहीं है। अगर आपको बेसिक्स बातें पता होंगी, जैसे क्वाड्रेटिक polynomials है उसको कैसे सॉल्व करते हैं, ये नाइन्थ क्लास की बातें अगर आपको अच्छे से आती होंगी तो आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, इस तरीके से आपका example9 कंप्लीट होता है। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन का बटन प्रेस करें, अपने फ्रेंड्स के साथ में मेरा चैनल शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और मुझे क्वेरी बताएं कि आपको कहाँ पर क्या दिक्कत आ रही है। ठीक है, थैंक यू।